MMB teaching point के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आप सभी को पता है यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा वन दरोगा का जो सिलेबस जारी किया गया है उस पर आधारित हम सभी लोग लगातार जो है पढ़ाई कर रहे हैं और इसका एग्जाम मार्च में एक्सपेक्टेड है। हमारे जो बैच का नाम है जंगली बैच, मात्र टू डबल नाइन में आपको ये बैच मिल जाएगा, जिसमें आपकी सभी PDFs, hand written notes, expected question, साथ ही साथ आपकी जो क्लास का लिंक होता है वो भी आपको उसी जो है बैच में मिल जाएगा। बैच ज्वाइन करने के लिए इस वीडियो के कमेंट बॉक्स को चेक करिएगा, सीधे आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करिएगा। 299 का जो पेमेंट है आप करिएगा और ऑटोमेटिक आप बैच से ज्वाइन हो जाएंगे। अगर कहीं दिक्कत आती है तो व्हाट्सअप नंबर भी दे दिया गया है कमेंट बॉक्स में, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। लास्ट क्लास में हमने वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में बात किया था, राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बात किया था, किस राज्य में कौन कौन से जो वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, जो राष्ट्रीय उद्यान हैं वो पाए जाते हैं। और अब हम आगे यहाँ पर कंटिन्यू इस क्लास को कर रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में, प्रसिद्धि का कारण क्या है उनका। जैसे जंगली गधा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है आपसे अगर पूछा जाए तो गुजरात में है, और ये किस वजह से फेमस है तो जंगली गधा यहाँ पर पाया जाता है, इस वजह से फेमस है। इसके बाद हम बात करेंगे अन्नामलाई वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में। तो अन्नामलाई वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है याद होना चाहिए आपको, हमने बताया पिछली क्लास में तमिलनाडु में है, और किस वजह से फेमस है, पूंछ वाला जो बंदर है वो यहाँ पर पाया जाता है। तो ये सभी फैक्ट इंपॉर्टेंट हैं, कहीं ना कहीं प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए हैं और आपके एग्जाम में 100% आने के चांसेस यहाँ पर बन रहे हैं। आपको अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहना है। भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, उड़ीसा में है, और ये किस वजह से फेमस है, कछुआ और घड़ियाल यहाँ पर मात्रा में पाए जाते हैं। तो ओडिव रिडले जो कछुआ है वो यहाँ पर पाया जाता है भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में, और यहाँ पर जो घड़ियाल है वो भी यहाँ पर पाया जाता है। आगे इंपॉर्टेंट है रंगना इट्टू पक्षी अभ्यारण्य। तो ये रंगना इट्टू पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है, कर्नाटक राज्य में है, और यहाँ पर फेमस क्यों है, विविध प्रकार के जो पक्षी हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं। सभी जो पक्षियों की वैरायटी है वो यहाँ पर लगभग आपको देखने को मिल जाएगी और ये इंपॉर्टेंट इसीलिए बन जाता है। आगे बात करेंगे दाचीगम अभ्यारण्य के बारे में। तो दाचीगम अभ्यारण्य कहाँ पर पाया जाता है, तो जम्मू कश्मीर में है, और जो हंगुल मृग है उसके लिए फेमस है, यानी यूरोपियन जो हिरण है वो दाचीगम अभ्यारण्य में पाया जाता है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। पेरियार अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो पेरियार अभ्यारण्य है केरल में, और जंगली हाथी के लिए जो है ये फेमस है पेरियार अभ्यारण्य। आपको कंफ्यूज नहीं होना, जंगली हाथी के लिए पेरियार अभ्यारण्य है और जंगली गधा के लिए जो है जंगली गधा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि गुजरात में स्थित है वहां पर पाया जाता है। आगे बढ़ेंगे, काजीरंगा अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो काजीरंगा अभ्यारण्य आप सभी को याद होना चाहिए असम में है, और एक सींग गैंडे के लिए ये फेमस है। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है, और ये किस वजह से फेमस है, तो एशियाई शेर पाया जाता है गिर राष्ट्रीय उद्यान में, इसी वजह से ये फेमस है।
आगे बात करेंगे केदारनाथ अभ्यारण्य के बारे में। तो केदारनाथ अभ्यारण्य जो है वो उत्तराखंड में स्थित है और यहाँ पर कस्तूरी मृग जो है पाया जाता है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, हमने आपको बता दिया। आगे बढ़ेंगे, कुछ जो प्रजातियां हैं, जो जीव जंतु हैं उनकी कुछ प्रजातियां हैं, कुछ पक्षी हैं उनकी जो प्रजातियां हैं, वर्तमान में उनकी स्थिति जो है आपको पता होना चाहिए, पूछा जा सकता है एग्जाम में। जैसे पूछा जाए आपसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड कहाँ पर पाई जाती है और ये अति संकटग्रस्त प्रजाति में है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। कस्तूरी मृग जो है संकटग्रस्त है, लाल पांडा भी आपका संकटग्रस्त है। और आगे बात करेंगे एशियाई जंगली जो गधे हैं संकट के नज़दीक हैं और कश्मीरी हंगुल जो है कम चिंतनीय है और चीतल जो है कम चिंतनीय है। इसके बाद नील गाय कम चिंतनीय है, हिम तेंदुआ संवेदनशील में आता है, रीसस बंदर पाया जाता है कम चिंतनीय है, सारस या क्रेन संवेदनशील में आती है, शेर जैसे पूंछ वाला जो बंदर अभी हमने बताया आपको कहाँ पर पाया जाता है, ये जो है संकटग्रस्त प्रजाति में है। हनुम जो ये लंगूरी बंदर है वो कम चिंतनीय है। ये सभी डेटा जो है दिए गए हैं आई यू सी एन के द्वारा। आई यू सी एन क्या है इसके बारे में एक नेक्स्ट वीडियो आएगा जिसमें आपको हम कंप्लीट जानकारी देंगे, तो आप इस पॉइंट को याद रखिएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट जो प्रजातियां हैं जिनके बारे में हमने आपको बता दिया कि आई यू सी एन की तरफ से इनको किस कैटेगरी में रखा गया है। कुछ अन्य फैक्ट जिनको आपको याद रखना चाहिए, विश्व वन्यजीव कोष का प्रतीक जो है क्या है, पांडा है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। शेर परियोजना यानी टाइगर प्रोजेक्ट आपकी जो शुरू होती है वो आपके वर्ष उन्नीस सौ सॉरी हाँ लाइन परियोजना यानी लाइन वाली जो शुरू होती है शेर परियोजना वो उन्नीस सौ बहत्तर में शुरू होती है और टाइगर प्रोजेक्ट यानी जो है बाघ परियोजना जो है उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू होती है। तो आप याद रखिएगा लाइन प्रोजेक्ट उन्नीस सौ बहत्तर और टाइगर प्रोजेक्ट वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर से शुरू होता है। घड़ियाल परियोजना वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर से शुरू होती है। गैंडा परियोजना वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी से शुरू होती है। और ये सभी परियोजना जो शुरू की गई हैं, जैसे शेर परियोजना है तो शेर के बचाव के लिए है, बाघ के बचाव के लिए है, घड़ियाल के बचाव के लिए, गैंडा के बचाव के लिए। ऐसे हिमचीता परियोजना वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी से शुरू की गई है, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट है शेर परियोजना, बाघ परियोजना, घड़ियाल और गैंडा परियोजना। आगे बढ़ेंगे, मगर मच्छ जो प्रजनन परियोजना है वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर से यहाँ पर शुरुआत की गई है। कुछ अन्य पॉइंट्स आपको याद रखने चाहिए जो अन्य फैक्ट हैं, जैसे भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क है, जिसको जो है हेली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है और इसकी स्थापना भी हेली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से की गई थी वर्ष उन्नीस सौ छत्तीस में। कहाँ पर स्थित है? ये जो है स्थित है उत्तराखंड में स्थित है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान क्या है? हेली राष्ट्रीय उद्यान है, जिसे अब जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क कहा जाता है। भारत का सबसे बड़ा जो राष्ट्रीय उद्यान है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। भारत का सबसे छोटा जो राष्ट्रीय उद्यान है साउथ बटन राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि अंडमान निकोबार केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। एशियाई शेर कहाँ पर पाए जाते हैं?
वो पाए जाते हैं गिर राष्ट्रीय उद्यान, जो कि कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। रॉयल बंगाल टाइगर ये कहाँ पर पाए जाते हैं? तो सुंदरवन जो राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पर रॉयल बंगाल टाइगर पाए जाते हैं। स्वतंत्रता के बाद आपको याद होना चाहिए कि पहली बार भारत में कूनो नेशनल पार्क में जो चीते हैं वो लाए गए। तो पहली बार चीते कहाँ से लाए गए? कूनो नेशनल पार्क जो कि दक्षिणी अफ्रीका में पड़ता है, वहाँ से जो है स्वतंत्रता के बाद पहली बार भारत में जो चीते हैं वो लाए गए। गुजरात के गिर राष्ट्रीय उद्यान में कुछ एशियाई शेरों को मध्य प्रदेश के कूनो अभ्यारण्य में स्थानांतरित किया गया है। इस पॉइंट को भी याद रख सकते हैं। टोटल अगर हम बात करें कि बाघ कितने हैं भारत में, तो 526 बाघ मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा बाघ जो है मध्य प्रदेश में ही है, इसीलिए इसको जो है टाइगर स्टेट बोला जाता है। यानी टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश को कहा जाता है। और इसके बाद कर्नाटक में 524 बाघ पाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा जो बाघों में वृद्धि हुई है वो कर्नाटक राज्य में ही हुई है, लेकिन सबसे ज़्यादा दो बाघ ज़्यादा है एमपी में, इसी वजह से जो सबसे ज़्यादा अगर बाघ आपसे पूछा जाए कहाँ पर पाए जाते हैं तो मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। टोटल कितने हैं? तो 526 हैं। इसके बाद एक जो नई रिपोर्ट आई है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। भारत में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो वो जो है एमपी में ही है। टोटल 11 राष्ट्रीय उद्यान है। सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? एमपी में ही है। आगे बात करेंगे भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है? तो नागार्जुन सागर है। कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है और इसे श्री सैलम के नाम से भी जाना जाता है। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। आगे बात करेंगे बर्डमैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो सलीम अली, डॉक्टर सलीम अली को बर्डमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। और सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में स्थित है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। आगे बात करेंगे यहाँ पर भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब होती है? तो वर्ष 1970 में होती है। और कहाँ पर होती है? तो कोलकाता में होती है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। इसके बाद असम राज्य में हाल ही में दो नए राष्ट्रीय उद्यान बनाए गए हैं, इनका नाम है देहिंग पटकई और इसके बाद रायमोना नेशनल पार्क है। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, जिसे घाना पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है, ये कहाँ पर है? तो राजस्थान में है। और ये किस वजह से फेमस है? जो साइबेरियन सारस हैं वो यहाँ पर पाई जाती हैं। कर्नाटक में नागरहोल जो नेशनल पार्क है उसका नाम बदल दिया गया है, नाम कर दिया गया है राजीव गांधी नेशनल पार्क। केरल का जो पेरियार नेशनल पार्क है हाथियों के संरक्षण के लिए फेमस है, अभी हमने आपको स्टार्टिंग में बताया ही था। और गहिर माता वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि उड़ीसा में है, तो यहाँ पर ओडियो रिडले जो कछुए हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं। इस पॉइंट को याद रखना है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो आपके एग्जाम में हूबहू देखने को मिल सकते हैं। और पीडीएफ जिन लोगों ने बैच परचेज किया है वहाँ पर डेली बाय डेली आपको मिल ही रही है। और लास्ट में जो एक्सपेक्ट क्वेश्चन है उनको भी यहाँ पर करवाया जाएगा। तो अच्छे तरीके से तैयारी होगी, धुआंधार तैयारी होगी। और डेली अब जो है दो या तीन जो वीडियोज होंगी वो अपलोड की जाएंगी। तो आज के वीडियो में इतना ही था, मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching this video.